ग्यान प्राप्ति सदा ही समर्पन से होती है ये हम सब जानते हैं किन्तु समर्पन का वास्तविक महत्व क्या है क्या हमने कभी विचार किया मनुष्य का मन सदा ही ज्यान प्राप्ति में विभिन बाधाओं को उत्पन करता है कभी किसी अन्य विद्यार्थी से इर्शा हो जाती है कभी पढ़ाय हुए पाठों पर संदेह जनता है और कभी गुरु द्वारा दिया गया दंड मन को अहमकार से भर देता है नहीं क्या ऐसा नहीं होता नजाने कैसे कैसे विचार मन को भटकाते हैं और मन की इसी अयोग्य स्थिती के कारण हम ज्यान प्राप्त नहीं कर पाते मन की योग्य स्थिती केवल समर्पण से निर्मित होती है समर्पण मनुष्य के अहमकार का नाश करता है इर्शा महत्व कांग्षा आदी भावनाओं को दूर कर प्रदय को शांत करता है और मन को एकाग्र करता है वास्तव में ईश्वर की स्रिष्टी में ना ज्यान की मर्यादा है ना ज्यानियों की गुरु दत्ता त्रे ने तो गाय और श्वान से भी ज्यान प्राप्त कर लिया था अखात विशे ब्रह्म ज्ञानका हो या जीवन के ज्ञानका या गुरु कुल में प्राप्थ होने वाले ज्ञानका उसकी प्राप्ती के लिए गुरु से अधिक महत्व है उस गुरु के प्रती हमारा समर्पान क्या ये सत्य नहीं? सत्य एक मनुष्चे के जीवन में ऐसा ख्रण अवश्य आता है जब सारे स्वफ, सारी आशाएं, सारे द्रिश्ट, वस्त हो जाते हैं जीवन के सारे आयोजन ही बिखर जाते हैं एक और धर्म होता है और दूसरी और सुख किसी को धर्म तंकट नहों देगा जब धर्म का वहन ही तंकट नहीं और धर्म का त्याग ही दुख नहीं विचार कीजिए कभी किसी इस वजन के विरोध, सत्य बोलने का अफसर प्राप्त हो जाता है कभी ठीक दर्यद्रता के समय सरक्ता से छोरी करने का मार्ग प्राप्त हो जाता है कभी किसी शक्ति शाली राज नेता या राजा के करमचारी का अधर्म प्रकट हो जाता है सब के जीवन में ऐसी घटना बनती ही रहती है अधिक्तर लोग ऐसे किसी क्षण को धर्म संकट के रूप में जान ही नहीं पाता हमें किसी प्रकार के संघर्ष का अनुभव ही नहीं होता सहजता से सुखती और खिचे चले जाते हैं जैसे मक्टी गुड़ की और खिची चली जाती वास्तव में घर्म संक्ट ताक्टन इश्वर के निकट जाने का स्टन होता है यदि हम संघर्षों से भैवीतना तुक्टी और आकर्षितना अपने धर्म पर द्रिड रहे तो इश्वर का साख्षातकार दूर नहीं पवन से युद करने वाला पत्ता यदि पेड़ से गिरता है तो भी आकास की और उठता है पवन से जुखने वाली हान वही भूमी पर रह जाती है अर्था धर्म संक्ट से यदि हम संक्ट को ही टाल दूर दुख तो मिलता है जीवन बढ़ता है किन्तू क्या चरित्र नहीं चूपता क्या आत्मा धरिद्र नहीं हो जाती क्या इश्वर से अंतर नहीं हो जाता दौएम विचार की विक्ति इन सीमाओं को तोड़ता है तो उसी क्षण हमारा हिर्दिक प्रोज से भर जाता है इन सीमाओं का वास्तविक रूप क्या है क्या हमने कभी विचार किया सीमाओं के द्वारा हम दूसरे विक्ति को निर्णे करने की अनुमती नहीं दे अपना निर्णे उस विक्ति पर खोपते अरफाद किसी की स्वतंतरता का अस्विकार करते हैं और जब स्वतंत्रता का अप्विकार किया जाता है तो उसका रिदे दुखते भर जाता है और जब वो सीमाओं को तोड़ता है तो हमारा रिदे रोजते भर जाता है क्या ऐसा नहीं होता है पर यदि एक दूसरे की स्वतंत्रता का सम्मान किया जाए तो किसी मर्यादाओं या सीमाओं की आवशक्ता ही नहीं होती और फास जिस प्रकार्श विकार इसी संबंध का दे है क्या वैसे ही स्वतंut्रता किसी संबंध की आत्मान है स्वयम विचारकी तब के जीवन में ऐसा प्रसंग अवश्चे आता है कि सत्य कहने का मिश्चे होता है रिदयम किन्तु मुख से सत्य निकल नहीं पाता कोई भए मन को घेर लेता है किसी घटना अथ्वा प्रसंग के बारे में बात करना या फिर स्वयम से कोई भूल हो जाए उसके बारे में कुछ बोलना क्या ये सकते हैं? नहीं ये तो केवल तथ्य है अर्थात जैसा हुआता वैसा केवल बोल देना समाने सी बात किन्तु कभी कभी उस तथ्य को बोलते हुए भी भए लगता है कदाचित किसी दूसरे की भावनाओं का विचार आता है मत दूसरे को दुख होगा ये भए भी शब्दों को रोपता है तो ये सकते क्या है? क्या हमने कभी विचार किया है? जब भए रहते होए भी कोई तथ्य बोलता है तो वो सकते कहलाता है वास्तव में सत्य कुछ और नहीं केवल निर्भायता का दूसरा नाम है और निर्भाय होने का कोई समय नहीं होता क्योंकि निर्भायता आत्मा का स्वभाव है अर्थाज क्या प्रते एक्षण सत्य बोलने का एक्षण नहीं होता स्वेम विचार कीजिए शेश्चता का क्या अर्थ है शेश्चता का अर्थ है दूसरों से अधिक ज्यान प्राप्त करना अर्थात मुल्ले इस बात का नहीं कि स्वयम कितना ज्यान प्राप्त किया मुल्ले इस बात का है कि प्राप्त किया हुआ ग्यान अन्ने लोगों से कितना अधिक है अर्थात श्रेष्टता की एक्छा ज्यान प्राप्ति को भी एक स्पर्धा बना देती है और स्पर्धा में वजय अंतिम कब होती है कुछ समय के लिए तो श्रेष्ट बना जा सकता है किन्तु सदा के लिए कोई श्रेष्ट नहीं रह पाता फिर वही असंतोष, पीड़ा और संघर्ष जन लेता है किन्तु स्ट्रेष्ट बनने के बदले यदि उत्तम बनने का प्रेत्न करें तो क्या होगा उत्तम का अर्थ है कि जितना प्राप्त करने योग्य है वो सब प्राप्त करना किसी से अधिक पाने की इक्षा से नहीं मात्र आत्मा की त्रिप्ती हे तो कुछ प्राप्त करना उत्तम के मार्क पर किसी अन्ने सिस्परधा नहीं होती स्वयम अपने आप सिस्परधा होती है अर्थात उत्तम बनने का प्रेत्न करने वाले को देर अबेर सारा ज्यान प्राप्थ हो जाता है बिना प्रेत्न के ही वो श्रेष्ट बन जाता है किन्तू जो श्रेष्ट बनने का प्रेत्न करता है वो श्रेष्ट बने या ना बने उत्तम कभी नहीं बन पाता जखनों और पूर्व अभासों के अधार पर हम भविष्चे के सुक दुख की कलपना करते हैं भविष्चे के दुख का कारण धूर करने के लिए हम आज योजना बनाते हैं किंतु कल की संकट को आज निर्मूर करने से हमें लाप मिलता है या आनी पहुचती है ये प्रश्ट हम कभी नहीं करते हैं सत्य तो ये है कि संकट और उसका निवारन ताथ जन से व्यक्ति के लिए भी और प्रिष्ची के लिए भी नहीं आप अपने भूत काल का स्वरन कीजिए इतिहास को देखें आप तुरंथ ही ये जान पाएंगे कि जब जब संकट आता है तब तब उसका निवारन करने वारी शक्ति भी जन लेती यही तो जगत का चलन है वस्तत संकट ही शक्ति के जन का कारण है प्रतेक वेक्ति जब संकट से निकलता है तो एक पद आगे बड़ा होता है अधिक चमकता है आत्म विश्वास्ते अधिक भरा होता है ना केवल अपने लिए अब तु विश्व के लिए भी क्या ये सत्ते नहीं वास्तव में संकट का जन में है एक अफसर का जन अपने आपको बदलने का अफ़ अपने विचारों को उचाई पर करने का अफ़ अपनी आत्मा को बलवान और ज्यान मंदित बनाने का अफ़ जो ये कर पाता है उसे कोई संकट नहीं होता किन्तु जो ये नहीं कर पाता वो तो स्वय में एक तंकट है विश्व के लिए विचार कीजिए कभी कभी कोई घटना मनुष्य के जीवन की सारी योजनाओं को तोड़ देती और मनुष्य उस आघात को अपने दीवन का केंद्र मान लेता है पर क्या भविश्य मनुष्य की योजनाओं के आधार पर नर्मित होते हैं नहीं जिस प्रकार किसी उचे परवत पर स्थर्व प्रथम चड़ने वाला उस परवत की तलाई में बैठकर जो योजना बनाता है क्या वही योजना उसे उस परवत की चोटी तक पहुंचाती है नहीं वास्तव ने वो जैसे जैसे उपर चड़ता है वैसे वैसे उसे नहीं नहीं चुनौतिया नहीं नहीं विडम बनाए नहीं अव्रोध मिलते सते एक पत पर वो अपने अगले पत का निर्णे करता सते एक पत पर उसे अपनी योजनाओं को बदलना पड़ता कहीं पुरानी योजना उसे खाई में न ढखे वड़े वो परवत को अपने योग्ये नहीं बना पाता ृइंग गेवल स्वयम को परवत के योग्य बना सकता है। क्या जीवन के साथ भी ऐसा ही नहीं। ृई कप जमनुश्य जीवन में किसी एक चनौती को ृक अरहिक अव्रोद को अपने जीवन का केंद्र मान लेता है। अपने जीवन की गतिकों ही रोग देता है तो वो अपने जीवन में सफल नहीं बन पाता और ना ही सुख और श्चान की प्राप कर पाता अर्थार जीवन को अपने योग्य बनाने के बदले स्वैम अपने को जीवन के योग्य बनाना ही तफलता और सुक्ता एक मात्रमार्ग नहीं स्वैम विचार कीजे जीवन का हर शंड निर्णे का शंड होता है प्रतेक पद पर दूसरे पद के विशे में कोई निर्णे करना ही पड़ता है और निर्णे निर्णे अपना प्रभाव छोड़ जाता है आज किये गए निर्णे भविश्य में सुख अत्वा दुख निर्मित करते हैं ना केवल अपने लिए अपने परिवार के लिए आने वाली पीडियों के लिए जब कोई दुविधा सामने आती है तो मन व्याकुल हो जाता है अनश्चय से भर जाता है निर्णे का मन युद्ध बन जाता है और मन बन जाता है युद्ध भूमी अधिक्तन निर्णे हम दुविधा का उपाय करने के लिए ने केवल मन को चांद करने के लिए लेते हैं पर क्या कोई दौडते हुए भोजन कर सकता है नहीं तो क्या युद्ध से जूचता हुआ मन कोई योग्य निर्णे ले पाएगा वास्तव में शांत मन से जब कोई निर्णे करता है तो अपने लिए सुखत भविष्य बनाता है किन्तु अपने मन को शांत करने के लिए जब कोई निर्णे करता है तो वो व्यक्ति भविष्य में अपने लिए काटो भरा व्रिक्ष लगाता है स्वयम विचार कीजेगा जीवन में आने वाले संघर्षों के लिए जब मनुष्य स्वयम को योग्य नहीं मानता जब उसे अपने ही बल पर विश्वास नहीं रहता तब वो सब गुणों को त्याग कर दुरगुणों को अपनाता है वसुदा मनुष्य के जीवन में दुर्जंता जन भी तब लेती है जब उसके अंतर में आत्म विश्वास नहीं होता आत्म विश्वास ही अच्छाई को धारन करता है यह आत्म विश्वास है क्या? जब मनुष्य ये मानता है कि जीवन का संघर्ष उसे दुर्बर बनाता है तो उसे अपने उपर विश्वास नहीं रहता वो संघर्ष के पार जाने के बदले संघर्ष से छूटने के उपाय ढूनने लगता किन्तु जब वो ये समझता है कि ये संघर्ष उसे अधिक शक्ती शाली बनाते हैं ठीक जैसे व्यायाम करने से देह की शक्ती बढ़ती है तो प्रतेख संघर्ष के साथ उसका उत्साह बढ़ता है अर्थात आत्मों विश्वास और कुछ भी नहीं बन की स्थिती जीवन को देखने का दृष्टी कोन मात रहे और जीवन का दृष्टी कोन तो मनुष्य के अपने वश में होता है स्वयम विचार कीजे पिता तदा ही अपने संतान के सुक्त की कामना करते उनके भविश्य की चिंता करते रहते इसी कारण वर्ष सदा ही अपने संतानों के भविष्चे का मार्ग स्वयम निश्चित करने का फ्रेच्न करते रहते जिस मार्ग पर पिटा स्वयम चला है जिस मार्ग के कंकर पत्थर को स्वयम देखा है मार्क की छाया, मार्क की धूप को स्वयम जाना है उसी मार्क पर उसका फुत्र भी चले यही इक्षाय रहती है हर पिताई निसन दे, उत्तम भावना है यह किन्तु तीन प्रश्णों के उपर विचार करना हम भूली जाते कौन से प्रश्ण? प्रश्ण, क्या समय के साथ प्रतेक मार्क बदल नहीं जाते? क्या समय सदा ही नई चुनाओतियों को लेकर नहीं आता? तो फिर बीते हुए समय के अनुभव नई पीडी को किस प्रकार लाब दे सकते हैं? दूसरा प्रश्ण, क्या प्रतेक संतान अपने माता-पिता की छवी होता है? हाँ, संतानों को संसकार तो अवश्य माता-पिता देते हैं, कि तू भीतर की शंता, भीतर की शंता तो इश्वर देते हैं तो जिस मार्क पर पिता को सफलता मिली है, विश्वास है कि उसी मार्क पर उसकी संतानों को भी सफलता और सुख प्राप्थ होगा? तीसरा प्रश्ण, क्या जीवन के संघर्ष और चुनोतियां लाब कारी नहीं होती? क्या प्रते एक नया प्रश्ण, एक नये उत्तर का द्वार नहीं खोलता? तो फिर संतानों को नए-ने प्रश्णों, संघर्षों और चुनोतियों से दूर रखना, ये उनके लिए लाब करना कहलाएगा या आनी पहुँचाना? अधार, जिस प्रकार संतान के भविष्य का निर्मान करने के बदले उसके चरित्र का निर्मान करना श्रेष्ट है, वैसे ही, संतानों के जीवन का मार्ग निश्चित करने के बदले, उन्हें नए संघर्षों के साथ जूजने के लिए मनो बल, वग्यान देना अधिक प्राप्ति सदा ही समर्पन से होती है यह हम सब जानते हैं किन्तु समर्पन का वास्तविक महत्व क्या है क्या हमने कभी विचार किया